कर्णयो कर्णिकार पिक्रवासर कलगभीशं वैजयं इंचमार रध्रावेव रध्रसुत्या पूरयन गोपवन्दई व्रुंदान स्वपद्रमडं राविशत गीत की आई दर्शन की थीए प्रभू बस्तट पर मोर पिछ धारन करते हैं और हरिदाय जी कह रहे हैं ऐसे सुरुप का दर्शन मुझे कब हो मोरू पिछ क्यों धारन किया वोधने में महाप्रभू जी आग्या करते हैं मिश्काम छेम नहीं महाप्रभुजी तो कहे के मयूर जारे रस्मत बने रस्मत बने आकाश्मा घेराई ला करावादलों ने जुए और रस्मत बने लो मयूर पुता नी पाखो ने फैलावी ने नुत्य करवा लागे ब्रिंदावन मा केहो केहो ना आवाज करतो ये मयूर नत्य करवा लागे अने रस्मत बने लो मयूर त्यारे पोता नू पीछू खिराई पाड़े तो ठाकोर जी ए बहरहा पीड मयूर पीछने मस्तक पर धारन करे अने धारन करी ने सुचित करी दहाचे गोपी जनोंने कि हो पण रसरूप बनेवी नत वर वरवर सइन्योगाात्मक अने विप्रयोगात्मक श्रिंगारश द्विदल आत्मक छह स्रिंगार रसरूप प्रभू पोटे बन्यान पोते रस बन्यान पोता नो whip पात्र बनिया अने इटले पुष्टी मार्ग मां जुओ, मुगट सिधाना आवे, वाको धराए कांगे पात्र मां थी रस आपवानू होई ने, तरे पात्र थोड़ू वाको करवी पड़े तो इटले दान करवा मांटे पुष्टी मार्ग मां मुगट आडा धराए शे तो मयूर नू पिछ जाने रसदान नू प्रतिक छे, जारे जारे मयूर पिछ प्रस्तक पर धारण करी होई समझू, प्रभू आज रसदान करने वाला हुआ वाकड या केश विखरायल आशे, अरी राय जी कहें आवास वरुपन दर्शन मने क्या रहे था है, जो गोपिया कहती है कुटिल कुंतलम श्री मुखंचते जडव दीक्षताम पक्ष्मक्रत दृष्टाम, वो विखरे हुए केश वाला आपका मुखारविंद, और गोपिय कहने लगी, जब ऐसे मुखारविंद, कांद दर्शन करती है, तब वो ब्रह्मा हमको जड़ दिखाई देता है, वो जड़ है, क्योंकि दर्शन करते समय हमारी पलक बंद हो जाती है, और पलक बंद हो, इतनी क्षण प्रभू के दर्शन से वंचित रह जाती है, और ऐसा त या प्रदय में जागता है, मानों करोणों युग बीत गए, प्रभू का दर्शन किये हुए, लट मुखार गिंद पर आवे, तब प्रभूनी सोवाने गणी बदी जाए, प्रभूना दर्शन करीए ने तब आवा दर्शन करवाने, अईया कहों, प्रभू आवा दर्शन बने क्यारे कराव शो अधार श्लोक मां किसोर स्वरुपनों वर्णन करिऊ छे आगल चवध मां श्लोक मां कहों कि प्रभू आपनी आँ हाथ मां पकड़ेली जे वैनू छे नै अने वैनू ने अधरो पर पदरावी ने जारे आप नाद करो जारे आप उमारा चितने मोहित करी लो छे एपलूत नहीं पड़ जे जड़ छे एने चेतन रुपा बनावी दो अने जे चेतन छे एने जड़ जेवा बनावी दो आएम कहता हरी राय जी आग्या करे चवध मां स्टोक मां अवादयंतं मुर्विका मोहयंतं मनसदा जगत जड़ं प्रकूर्वनम्तं रोधयंतं चज़श्वां ए प्रभू मुर्विका नादना वड़े आप सत्पुरुशोना चित्तोने मोहित करी लो छे आनाद एक एवो छे जे जड़ हो ए चेतन जवा थी जाए आकास मां गती करता मेगो युगल गीत मां वर्णन करे गोपियो आम मेगो तो आपना सखा चे समान सील जसने सख्थम शौकन सवभाव जेना सरखा होई ने इनना मत्चा क्ये था आप जे मेग जिवा श्याम चो एम ए मेग पन श्याम चे आप पन जे वरसवा वाड़ा चो एम आप पन वरसचे चे आप पन जे मधिकार ने जोता न थी क्या ने कितना कर्मों करया ने सुसतकारे करया एम मेगो पन जोता न थी क्या वरसू ने क्या न वरसू ये तो वरस्ताज होई पड़े जड़ मेगो पन वेणू नाद सामड़ी रिवा रोमांची तो थाई जाए के अमने आख माती डड दड़ करी न अश्रूपात खवाला गे अने व्रजभक्तों ने वर्शा थाई रही चे पड़ गोपियों तो कहे के ने तो रोमांच न अश्रूपात थाई रहा चे हम जड़ चेतन बनी गया अने चेतन जेवा पक्षियों क्षणवार माटे पने अमने बेसाडी नश्र खाई एवा पक्षियों प्रायों बतांब भीगा मुनयो वने इस्त्रिन कृष्णे क्षणास्त दूदीतं कल वहणू गीतं आरुईये दुमबुजान रुचिरप्रवा शुडवंती मिलित्रशो विगतान्य वाचह पुतानी समग्र चंचलता छोड़ी जड़ जेवा जने कोई काष्ठना बनेला पक्षियों होए इवा जाड़नी दाल पर बैठाश्यों धन्यास्तु मूड मतयोपी हरिन्य एता या नंद नंदन मुपात विचित्र वेशं आक पूजाम दधु味 किताम प्रणयाव लो कई यह यहि इवी मूड हर्नियों जेमना मा बुद्धीपण न सी मूड अने यमना मा क्या वो भाव आवी गये हो पूजाम दधुब दिचिताम प्रणयाव हर्नियों ने थाय कि प्रभूने वंस्म मछेट DRU आ धे वीमने 55-68 वल च तो प्रभून सुख क्या रे थाए जारे एमनी द्रष्टी स्वामनी जीना नेत्रों पर पड़े अने आम विचारी हर्णियों टगर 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 प्रभूनी सन्मुक जो वा लागी अने मनमा विचार वा लागी जो प्रभूनी द्रष्टी अमारा नेत्रों पर पड़े चो स्वामनी जीनी सुधी थशे अने अम्या मनमा सुखनों अनुभव पर पूजाम दधु विर्चताम प्रणया अवलोक ही ही आवा प्रणय पुर्वक न अवलोकन आ मूड हर्णियों सिखी क्या थी आपनी वेणुना चल छे आवदा वेणुना आद जे जड छेने चेतन करी नाखे मूड छेने चतुर बनावी नाखे दुनियाना बद्धाज प्रवाहो उदगम थी दूर लही जता होए छे पने एक वेणुनों प्रवाहो छे जे उदगम नी और खेंचीने लही आवे तो मैं नदीमा चेक वस्तु नाखो तो यह वेती वेती दूर लही जाए जाती निकलती होए त्याथी यह मुरलीनों प्रवाहो एना प्रवामा जो कोई आवी गवं जाती निकले चे तरफ खेंचीने लिया नद्यस्त दात दुपधारे मुकंद गीतम आवर्त लक्षित मनो भव भग्न वेगाहा आलिंगनम सगित मुर्मी भुजैर मुरारे गुरुणंती पाद युगलम कमलो पहारा अकलकल वहती नदियो तटना तटमा थी जारे दावुजी और प्रभु पधारता हो वेणु नाद करता करता चरे नदियो ने अम थाए क्यारे ठाकोजी ना चरन कमलनो प्रक्षालन करू पोतानी अंदर रहला कमलो न उपहार लई नदियो पोतानी लहरों ने वहावे और ठाकोजी ना चरना रिदमा कमलना उपहार आपे अंताय मद्र बलाहिदास वर्यो अगिराज बावाने जो पुरणा पुलिंद उरुगा ये पदाप जराग श्री कुमकुमेन दहितास्तन मंडितेन ये पुलिंदियों को देखो भील कन्याए हैं मूड हैं कोई ग्यान नहीं है फिर भी जब प्रभू के चर्ण कमल में लगा हुआ कुमकुम और केसर प्रभू के लिए उठ्थापन भोग की सामगरी लेने जाती है और तब वो कुमकुम केसर को पाकर अपने वक्सस्थल पर लगाकर स्वामनी जी का रसावेश उनका अनुभाव ये पुलिंद जीयों को होता है ये वैणों नो प्रभाव के ओ छे वैणों गीत अने युगल गीतना बताजी सत पुरुशोना चितने मोहले नारी छे मोहित करनारी छे लेण आतो स्वयम सरस्वतिक जड़ बनी ने आवया छे बहाप्रभुजी तो कहे के वैणों तो माध्यम छे